हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं Pawan info tech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे एक Laptop कम्प्यूटर से एक्सटर्नल कीबोर्ड को और एक्सटर्नल mouse को कैसे जोड़ते हैं और Laptop को लंबे समय तक चलाने के लिए उसमें कूलिंग फैन का उपयोग कैसे करते हैं। तो अगर जो आप Laptop से संबंधित सब कुछ जानकारी सीखना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे इस वीडियो पर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखें दोस्तों, हमारे हाथ में एक एचपी का Laptop है। अक्सर आपने देखा होगा लोगों को कि समतल जगह पर सिंपल Laptop को रख देते हैं और उसे ऑन कर देते हैं और Laptop यूज करना शुरू कर देते हैं। चूंकि यह सही तरीका बिल्कुल ही नहीं है। यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, जो चीज़ मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे एग्जॉस्ट होता है, मतलब कि कम्प्यूटर के अंदर ये बोर्ड जो लगा हुआ और उस बोर्ड का प्रोसेसर जो उष्मा को उत्सर्जित करता है उसे बाहर निकालने के लिए यहाँ पर फैन लगे होते हैं, जो कि उस उष्मा को बाहर निकालते हैं, जिससे कि हमारा Laptop गर्म ना हो और ये कम ही समय में बंद ना हो। अक्सर आपने देखा होगा कि कहते हैं Laptop गर्म होकर बंद हो जाता है, तो रीजन है दोस्तों उसका कि आप कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं। तो उसके लिए दोस्तों ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले मैं इसे बंद करके आपको दिखा दूं कि इसके लिए क्या आपको करना है। अभी देखें मेरे हाथ में एक cooling pad है या कूलिंग फैन भी आप बोल सकते हैं, लेकिन फैन ये है नहीं, इसको cooling pad बोलते हैं, जिसके पीछे एक फैन लगी होती है। इसे Laptop से जोड़ने के लिए इसके पीछे एक यूएसबी केबल लगा होता है और यहाँ पर देखें तो यूएसबी पॉइंट बना होता है और इसको सिंपल आपको समतल जगह पे रख देना होता है। देखें यहाँ पे दो स्टैंड है, इस स्टैंड को बाहर निकाल देते हैं और इसे समतल जगह पर इसे ऐसे एडजस्ट कर देते हैं। यह देखने में या फिर प्रकार में कई तरह का होता है। अभी आप देखेंगे तो यह एक स्टील टाइप का है जिसे पेंट किया गया है ब्लैक कलर से, तो इसमें भी थोड़ा सा अर्थ आता है। लेकिन अगर जो आप इसकी जगह पे कम खर्चे में दूसरा लगाना चाहते हैं cooling pad, तो उसके लिए आप प्लास्टिक का भी परचेज कर सकते हैं। अभी देखें तो मेरे हाथ में दूसरा एक प्लास्टिक का दिख रहा है, जो कि यह लगभग दो सौ पचास रुपये का है और यह चार सौ रुपये के आसपास तक का है। पूरे बाजार में आप इसे परचेज करेंगे तो दो सौ पचास रुपये से लेकर लगभग लगभग पंद्रह सौ तक के रेंज में आता है। डिपेंड करता है इसके मजबूती पर और इसके फैन के चलने पर। तो देखें इसके पीछे फैन लगा हुआ है, जब इसे हम जोड़ देते हैं यूएसबी पोर्ट से तो यह फैन चलता रहता है और ये कम्प्यूटर को यानी कि Laptop को गर्म नहीं होने देता है। तो इसको भी सेम ऐसे ही दोस्तों आपको रख देना है और इसके ऊपर Laptop रख देंगे, यूएसबी इसमें केबल होता है उसे Laptop से जोड़ देंगे। तो फिलहाल मैं इसका उपयोग नहीं कर रहा हूँ। अब देखें दोस्तों, हमने इसे सुटेबल रख दिया है। अब इसके ऊपर आपको Laptop को रख देना है। अब ध्यान देंगे दोस्तों तो जरूरी नहीं है कि ये आपका Laptop तोशिबा का है, लेनोवो का है, डेल का है, एचपी का है तो उसी के लिए है। यह हर Laptop के लिए है। डिपेंड करता है आप पर कि आप छोटा वाला परचेज कर रहे हैं कि बड़ा वाला। जब आपका Laptop बड़ा साइज में हो तो बड़ा साइज में परचेज करें और अगर जो छोटा साइज में हो तो छोटा साइज में परचेज करें। अब इसको आराम से इसके ऊपर आपको रख देना है अपने Laptop को। जब आप Laptop को रखते हैं तो यहाँ पे देखें बने होते हैं उभरे हुए भाग थोड़ा सा कि जो कि Laptop को आगे नहीं आने देते हैं। तो इसे सिर्फ टेबल यहाँ पर रख देंगे। अब इसे ओपन करने के लिए दोस्तों हमेशा याद रखिएगा कि बारीकी से इसको ओपन करें, नहीं तो इसकी एलसीडी टूट सकती है। अब ध्यान से देखें कि यहाँ पर एक अंगूठे से नीचे की तरफ प्रेस करें और एक अंगूठे से दूसरे हाथ के इसे एलसीडी को अप करें, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पावर बटन जहां पर भी आपके Laptop में हो वहां पर पावर बटन को प्रेस कर दें और ये आपका कंप्यूटर शुरू होने लगेगा। अब ध्यान देंगे इसकी तरफ से तो यहाँ पर बहुत स्पेस मिलता है आपको, जिसके कारण जो भी ये उष्मा गर्म हवाएं उत्पन्न करेगा वो आराम से यहाँ से निकल जाएगा। अब चलिए इसका हम दूसरा सिरा लगा के आपको दिखा देते हैं। तो देखिए अब इस पोर्ट को अपने कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में आपको लगा देना है। जैसे इसे लगा देते हैं तो नीचे का जो फैन होता है वो फैन चलना शुरू हो जाता है। फैन अंदर की तरफ है इसलिए देखने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन यदि आप जब इसे परचेज करेंगे तो वहां पे टेस्ट करके ले लीजिएगा। जैसे इसमें लगाते हैं तो देखिए पुनः मेल से फीमेल में कन्वर्ट होता है। वापस इसमें आप कुछ भी कीबोर्ड, mouse जो मन करे आप यहाँ पे यूएसबी पॉइंट को लगा सकते हैं। तो चलिए हमने आपको ये सिखा दिया। अब इसे थोड़ी देर के लिए मैं एडजस्ट कर दूं। अब दूसरा देखें दोस्तों, हमारे हाथ में है यूएसबी कीबोर्ड। यूएसबी की पहचान कैसे करेंगे, देखिए चपटा वाला भाग दिख रहा है, तो इसको अपने Laptop के आगे के हिस्से की तरफ रख लें और थोड़ा सा इसे एडजस्ट कर दें। एडजस्ट करने के बाद देखें दोस्तों ये यूएसबी पोर्ट है। यूएसबी पोर्ट को अपने कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में देखेंगे घुमाकर तो बहुत सारे यूएसबी पोर्ट बने होते हैं, उनके किसी भी भाग में आप एडजस्ट कर लीजिए। तो चलिए हम इसे यहाँ पर लगा देते हैं। जैसे इसमें लगाते हैं दोस्तों तो ऑटोमेटिक ही आपके कंप्यूटर के कीबोर्ड में यहाँ पे लाइट जलना शुरू हो जाता है। जब भी आप अपने कंप्यूटर में कभी भी कीबोर्ड को लगाएंगे तो यहाँ पे लाइट एक बराबर जलता रहेगा, जो कि नम लॉक से ऑफ होता है। देख पा रहे हैं? अगर जो ये नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ कैप लॉक को दबाएंगे तो देखें यहाँ दूसरा लाइट भी जलना शुरू हो जाएगा। तो यह कीबोर्ड अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर जो इसे टेस्ट करना है तो यहाँ पे विंडो बटन बना हुआ है, विंडो बटन को प्रेस करें, देखें कंप्यूटर में यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है स्टार्ट मेनू। चलिए इसे एक तरफ हम रख देते हैं और इस सिरे को आप दूसरी तरफ भी लगा सकते हैं, कहीं पर भी यूएसबी पोर्ट हो वहां पर आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं। हमने यूएसबी कीबोर्ड लगाकर आपको दिखा दिया। ठीक ऐसे ही अपने Laptop में आप यूएसबी mouse को जोड़ सकते हैं। तो चलिए यूएसबी mouse को जोड़ना हम सीख लेते हैं। अभी देखें दोस्तों तो हमारे हाथ में यूएसबी mouse दिख रहा है, आपको देख रहे हैं यूएसबी मैंने बताया था ये चपटा वाला भाग और ये mouse देख पा रहे हैं। तो इसको दूसरी तरफ यहाँ पे रख दें और इस Laptop के पीछे से क्रॉस करके इस केबल को कंप्यूटर के बने यूएसबी पोर्ट में इसे लगा दें। जैसे इसे लगाते हैं तो इसमें लाइट जलना प्रारंभ हो जाता है। कोई भी आप mouse लगाएंगे तो इसमें लाइट जलना शुरू हो जाता है, जिससे पता लगता है कि यह mouse वर्क कर रहा है। तो उसके लिए दोस्तों एक बार चलिए इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो देख रहे होंगे यहाँ पे mouse पॉइंटर दिख रहा है, तीर का निशान जो मूव कर रहा है इसी के माध्यम से देख पा रहे हैं। जिधर जिधर इसे मूव करेंगे तो यह मूव होता रहेगा।
अब दोस्तों अक्सर हमने लोगों को देखा है कि mouse को जस्ट वैसे ही समतल जगह पे चलाना शुरू कर देते हैं, या फिर हाथ पे रख के, कागज रख के, या फिर पैर के ऊपर ऐसे लगाना शुरू कर देते हैं। ये तरीका बिल्कुल ही गलत है दोस्तों। जहां से आपने कम्प्यूटर का सामान परचेज किया, कीबोर्ड, mouse कुछ भी परचेज किया, वहां पर एक mouse pad परचेज कर लीजिए जो पच्चीस रुपए से लेकर लगभग लगभग तीन सौ रुपए तक की कीमत में आता है। डिपेंड करता है आपके बजट पर और उस mouse pad के कार्य करने पर। तो चलिए अभी दिखाते हैं कि mouse pad कैसा होता है, उसे क्यों लगाना चाहिए। अभी देखें दोस्तों, मेरे हाथ में ये mouse pad है, ये पच्चीस रुपए की कीमत वाला है, बहुत ही अच्छा है, सॉफ्ट मुलायम है। तो इसको अपने mouse के नीचे रखना होता है जिससे कि mouse बराबर वर्क करता है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अभी देखा दोस्तों, हमने अपने Laptop कम्प्यूटर से कीबोर्ड और mouse जोड़ना आपको बता दिया। अब सिंपल सा क्वेश्चन आ रहा है कि आखिर इसकी जरूरत क्यों है, तो ध्यान से समझिएगा दोस्तों। यहाँ पे देखे होंगे टच पैड, नहीं देखा होगा तो मैं बता दूं, Laptop के अंदर कीबोर्ड mouse पहले से इनबिल्ट होते हैं। तो अगर जो यह कीबोर्ड चलाते चलाते खराब हो गया तो इसकी मिनिमम कीमत छह सौ रुपये है और मैक्सिमम जहां तक आप जा सकते हैं। तो प्रॉब्लम होती है जब आपका कीबोर्ड खराब हो जाता है तो अब पहली चीज तो आपको Laptop खुलवानी पड़ेगी, मतलब उसे ओपन करना होगा और रिपेयर करवाना होगा और कीबोर्ड चेंज करना होगा। तो उसके लिए आप एक्सटर्नल कीबोर्ड का उपयोग करें जो दो सौ पचास रुपये से लेकर जितने कीमत तक का चाहते हैं मिल जाता है, मिनिमम दो सौ पचास में मिलता है। और ये खराब भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी चीज़ कि आप इसे एक कम्प्यूटर से दूसरे कम्प्यूटर में या मोबाइल में, कम्प्यूटर में, Laptop में, कहीं पर भी इसे आसानी से यूज कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से एक्सटर्नल कीबोर्ड mouse बढ़िया रहता है। कहीं पर आप जब ट्रेवल कर रहे हैं या कहीं पर सुटेबल नहीं है तो आप इस टच पैड और कीबोर्ड का उपयोग करें, नहीं तो एक्सटर्नल कीबोर्ड और एक्सटर्नल mouse का ही उपयोग करें। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके पावर की, मतलब कि इसे पावर कैसे देंगे। तो अभी तो इसमें बैटरी है, तो इसे चार्ज कैसे करना है, कैसे इसका उपयोग करना है। तो इसके अंदर जो बैटरी लगी है उसे चार्ज करने के लिए जब भी आपने Laptop को परचेज किया होगा तो उसके साथ एक एडाप्टर मिला होगा, जैसा कि अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हैं। इसमें दो सिरा होता है, एक सिरे को अपने कम्प्यूटर के चार्जिंग पॉइंट में लगा देते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा Laptop कम्प्यूटर है, तो हम अपने Laptop कम्प्यूटर के चार्जिंग पॉइंट में लगा देते हैं। अब सोच रहे होंगे चार्जिंग पॉइंट हमको दिख नहीं रहा है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो आप इसका खांचा देख पा रहे हैं, ठीक इसी तरह अपने Laptop के अंतर्गत कहीं पर भी ढूंढे, चारों तरफ हार्डवेयर है, ठीक ऐसे ही इसका पोर्ट दिखाई देगा, उसमें एडजस्ट कर देंगे। तो चलिए हम इसे लगा देते हैं। हमने इसे लगा दिया। दूसरा सिरा के लिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, कई लोगों को हमने अक्सर देखा है कि क्या करते हैं कि ऐसे ही एडाप्टर को लटकने देते हैं और इसे लगा देते हैं अपने मेन बोर्ड में और स्विच को ऑन कर देते हैं। क्योंकि ऐसा नहीं करना है, ये बिल्कुल ही गलत तरीका है। तो उसके लिए चलिए हम यहाँ से मेन स्विच को ऑफ कर देते हैं। ऑफ करने के बाद इसको प्रॉपर तरीके से दोस्तों कहीं भी समतल स्थान पर रख दें। तो हम इस Laptop के इसके पीछे यहाँ पर रख दे रहे हैं। अब यहाँ से मेन स्विच को ऑन करेंगे। जैसे मेन स्विच को ऑन करेंगे तो इसमें से पावर आना शुरू हो जाएगा। तब आप अपने Laptop के चारों तरफ घुमा कर देखेंगे तो कहीं ना कहीं पावर ऑप्शन दिखाई देगा, जिससे पता लगता है कि हमारी बैटरी चार्ज हो रही है, इसमें पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बैटरी फुल हो गई है कि नहीं। एचपी का Laptop अगर जो होगा आपके पास तो उसमें जब चार्ज हो रहा होता है तो रेड कलर में डिस्प्ले होता है और जैसे फुल चार्ज हो जाती है बैटरी तो व्हाइट कलर में शो होता है। लेकिन वहीं पर डेल और अन्य कंपनी का देखते हैं तो कहीं में नीले कलर का आता है, कहीं में व्हाइट कलर का आता है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे कॉर्नर में देखेंगे notification area में तो यहाँ पे बैटरी का सिंबल दिख रहा होता है, जो कि अभी आप देख रहे होंगे, तो यहाँ पे चार्जिंग दिख रहा है। तो इसे ऑफ कर दीजिए जब ये फुल चार्ज हो जाए। तो अक्सर हमने कई लोगों को देखा है कि बैटरी चार्ज हो गई रहती है फुल चार्ज, और उसी माध्यम से फिर भी चार्ज करते रहते हैं, तो बैटरी जल्दी हार्ड हो जाती है और बैटरी बहुत जल्दी खराब हो जाती है। बैटरी को ज़्यादा चार्ज नहीं करना चाहिए और बार बार भी चार्ज नहीं करना चाहिए। मतलब एक बार जब बैटरी आपकी फुल चार्ज हो जाए तो उसे कम से कम 10% तक खत्म होने दीजिए। मतलब है कि मान लेते हैं हमारी बैटरी 100% चार्ज हो गई है तो उसे 90% तक यूज कर लीजिए। जब आपकी बैटरी 10% पर आ जाए तो पुनः चार्ज कीजिए। ऐसा नहीं कि 75% पर बैटरी आई हुई है फिर फुल चार्ज कर दिए, फिर 10 मिनट चलाए, फिर 10% गिरा, फिर चार्ज कर दिए, इस तरह आपकी बैटरी खराब हो जाएगी। तो ध्यान रहे जब फुल चार्ज हो जाए तो यहाँ से चार्जिंग पॉइंट से इसे ऑफ कर दें। लेकिन ये तो उन सिस्टम के लिए है जिसमें बैटरी लगी हुई है। अब जिस कम्प्यूटर में बैटरी ना हो, बैटरी खराब हो गई हो, या फिर आप बैटरी नहीं लगाना चाहते, तो उसके लिए बहुत ही आसान उपाय है दोस्तों कि आप बैटरी मत लगाइए, सीधे एडाप्टर की मदद से आप अपने कम्प्यूटर को एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं वो कैसे। तो सबसे पहले हम इसे कम्प्यूटर को बंद कर देते हैं। अभी देखें दोस्तों, इसमें बैटरी लगी हुई है और अभी इसमें हमने चार्जर, कीबोर्ड, mouse सब लगा के आपको दिखाया था। सपोज करते हैं दोस्तों आपकी बैटरी खराब हो गई है या किसी कारणवश बैटरी नहीं है, तो चलिए हम इस बैटरी को निकाल देते हैं सब। तो बैटरी कैसे निकालें ध्यान दीजिएगा। तो देखें यहाँ पे लॉक बना हुआ है, किस कंपनी का Laptop है तो लॉक अलग अलग बने होते हैं। तो यहाँ पे लॉक बना हुआ है, इस लॉक को आपको हल्का सा प्रेस करना है और इसको थोड़ा सा धक्का देना है। जैसे धक्का देंगे बैटरी निकल जाएगी। बैटरी को निकालिए और इसे अलग रख दीजिए। अभी हमने सीखा कि Laptop से बैटरी कैसे निकालते हैं। अब हमें यह जानना है किसी भी कारणवश हमारी बैटरी खराब हो या किसी Laptop में बैटरी न हो तो उसे कैसे यूज करें। तो ध्यान रहे दोस्तों, देखें इसमें बैटरी नहीं है। सबसे पहले हम अपने cooling pad पर इसे रख दे रहे हैं। रखने के बाद इसके डिस्प्ले को हम ऑन कर दे रहे हैं। ऑन करने के बाद इसमें कीबोर्ड और mouse को हम एडजस्ट कर दे रहे हैं। तो इसे यूएसबी पोर्ट में हमने लगा दिया। लगाने के बाद जो चार्जर का पिन होता है उसे आपको Laptop के चार्जिंग पॉइंट पर लगा देना है। लगाने के बाद दोस्तों ध्यान रहे कि सबसे पहले मेन स्विच को ऑन करना है। जैसे ही इसे ऑन करते हैं ऑटोमेटिक धारा आपके Laptop में आना शुरू हो जाती है। जब Laptop में धारा आना शुरू हो जाए तो यहाँ पे पावर बटन को प्रेस करें। जैसे पावर बटन को प्रेस करते हैं तो देखें mouse में लाइट जलना शुरू हो जाता है। अगर जो इसमें लाइट नहीं जल रहा है तो कहीं ना कहीं पावर ऑप्शन होगा, वहां पे लाइट जरूर दिख रहा होगा। और डिस्प्ले पर कुछ भी डिस्प्ले होने लगे तो अब आप छोड़ दीजिए, कुछ भी इसमें छेड़छाड़ न कीजिए। थोड़ी ही देर में डिस्प्ले आपका desktop screen में बदल जाएगा, जहां पर आप आसानी से जो चाहे वो कार्य कर सकते हैं। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि desktop screen आ गया। अब कई लोग क्या करते हैं, कम्प्यूटर ऑन रहता है ऐसे ही तुरंत मेन स्विच को ऑफ कर देते हैं। तो यह सरासर गलत तरीका है, इससे आपका विंडो करप्ट हो सकता है, हार्ड डिस्क खराब हो सकता है, मदरबोर्ड खराब हो सकता है। अगर जो बैटरी नहीं है तो दोस्तों बहुत बारीकी से सिस्टम को रखना होता है। अगर जो थोड़ा भी इसमें गलती करेंगे तो हो सकता हो कि हार्ड डिस्क, डिस्प्ले कुछ भी खराब हो सकता है। तो अब ध्यान रहे कि सबसे पहले अपने कम्प्यूटर को शट डाउन करना है। जब भी आप कार्य कर लिए हो तो शट डाउन को क्लिक कर देना है और जब तक कि डिस्प्ले पूरी तरह से ऑफ न हो जाए तब तक इस मॉनिटर को ऑफ नहीं करना है और ना ही मेन स्विच को ऑफ करना है। अब देखेंगे तो पूरी तरह से यह मॉनिटर ऑफ हो चुका है। अब इसे हल्के से यहाँ पर नीचे की तरफ पुश करना है, एडजस्ट हो गया। उसके बाद से यहाँ पे स्विच को ऑफ कर देना है। इस तरह प्रॉपर तरीके से एक Laptop ऑफ कर चुके हैं हम, जिसमें कि बैटरी नहीं है। अगर जो इस तरह आप Laptop यूज करते हैं तो Laptop बहुत लंबे समय तक जाएगा। मतलब अगर जो तीन साल की वारंटी गारंटी मिली होगी तो पाँच साल तक चलेगा, क्योंकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम ही नहीं है। कुछ लोगों को देखते हैं गोद में रख के ही चलाने लगते हैं, हाथ में रख के चलाने लगते हैं, तो वो चलाने का प्रॉपर तरीका नहीं है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने सीखा एक Laptop कम्प्यूटर को कहाँ पर रख कर चलाना चाहिए, कैसे चलाना चाहिए, उसमें कीबोर्ड mouse एक्सटर्नल कैसे जोड़ना चाहिए, cooling pad का उपयोग कैसे करना चाहिए और किसी Laptop में अगर जो बैटरी नहीं हो तो उसे चार्जिंग से ही कैसे एक्सेस करना चाहिए। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो नीचे लाइक बटन को प्रेस कीजिए ताकि हमें पता लगे कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और आप कुछ सीख रहे हैं। और कमेंट में वेरी यूजफुल वीडियो लिखिए या कुछ भी जो आपको अच्छा लगे टाइप कीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में आप अपने विचार को हमारे साथ साझा कर सकते हैं, तो कमेंट सेक्शन में जरूर अपना कमेंट टाइप कीजिए। और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसे सब्सक्राइब करेंगे तो उसी के राइट हैंड साइड में एक बेल आइकन आ जाएगा, उसे पुनः टाइप करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।